Hello everyone and welcome back. Hello everyone and welcome back. Hello everyone and welcome back to Hello everyone and welcome back. Hello everyone and welcome back to my channel. So आज के वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ एक quick recap of my last 24 days in the series of trying to make 11 startups until I become a millionaire. So ये सीरीज में मैंने अब तक बहुत ज़्यादा कुछ कर लिया है और मेरे को बहुत लोग कमेंट करके बता रहे थे कि वो लोग स्ट्रीम को फॉलो नहीं कर पा रहे because of their busy schedules और ऑल्सो थोड़े जो नए सब्सक्राइबर्स हैं उनको समझ में नहीं आ रहा कि मैं एग्जैक्टली कर क्या रहा हूँ। सो, मैंने सोचा कि ये क्विक रिकैप वीडियो बनाकर मैं सबको बता दूं कि एग्जैक्टली मैं करना क्या चाह रहा हूँ इस सीरीज के थ्रू और अब तक मैंने क्या क्या अचीव कर लिया है ऑलरेडी। मैंने कितनी अर्निंग की अब तक ऑलमोस्ट वन मंथ हो गया तो वन मंथ तक मैंने कितनी अर्निंग की, क्या क्या किया, मैं सब ये वीडियो में बताने वाला हूँ। So let's start with day one. तो डे वन में मैंने कुछ प्लान नहीं किया था, मैंने एक रैंडम टाइटल यूट्यूब पे देखा था, वही मैंने रखा और मैंने सोचा क्यों ना startup बनाए और बिल्ड इन पब्लिक करे, क्योंकि मुझे भी स्टार्टिंग से startup बनाने का बहुत मन था, तो ये मेरे लिए बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ थी। सो, मैंने स्टार्टिंग में सोचा कि एक रैंडम startup बनाएंगे और मुझे लगा नहीं था कि ये सीरीज लोगों को इतनी पसंद आएगी। सो, सबसे पहले मैंने डे वन स्टार्ट किया। डे वन पे मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया। डे वन पे मेरे चैनल के लाइव में सबसे ज्यादा व्यूज है। तो अभी हम लोग देखते हैं तो डे वन से लेकर डे सेवन तक जितनी वीडियोज है सब पे वन के प्लस व्यूज है। That is वो मेरे चैनल की अब तक की सबसे बेस्ट लाइव स्ट्रीम्स गई है, वो फर्स्ट वीक में जो मैंने की थी। तो मेरी डे वन की वीडियो में निखिल मालंकर ने कमेंट किया था, वो एक मेरे लिए उस टाइम पे बहुत बड़ी अचीवमेंट थी because such a big creator like him commented on my video. So day one से मैंने कुछ सोचा नहीं था कि मैं क्या क्या करूंगा, सिर्फ मैंने स्टार्ट कर दिया। Day two, day three, day four मैं करता रहा करता रहा और मैं एक नॉर्मल सी एक टाइमर ऐप बना रहा था। और फिर मुझे आता है ये कमेंट जो कि बोलता है कि एक नॉर्मल टाइमर ऐप बना के मैं कोई मिलियंस ऑफ डॉलर नहीं बना सकता, जो कि मेरा टाइटल है। तो मैंने भी इस बात पे थोड़ा ध्यान दिया और फिर मैंने डे नाइन आते आते सोचा कि ये ऐप को ओपन सोर्स कर देते हैं और फिर हम लोग नए प्रोजेक्ट पे स्टार्ट करेंगे फ्रॉम स्क्रैच और इसे just a warm up app declare कर देंगे। सो मैंने वही किया। डे नाइन आते आते फिर मैंने ये ऐप को ओपन सोर्स करके एक नई ऐप पे काम चालू कर दिया और आइडिया हंटिंग हमें करनी थी। अब आइडिया मेरा पहले ये था कि हम लोग एक ऐसी ऐप बनाएंगे जो लोगों को हेल्प करे टू लर्न coding. तो बेसिकली एक गेम बनाएंगे जिसके थ्रू लोग मिनी गेम्स खेल खेल के coding सीख सके। पर ये मेरा आइडिया तो बहुत अच्छा था, पर इसको एग्जीक्यूट करना उतना ही हार्ड था, क्योंकि हमें एक कंप्लीटली न्यू कोड एडिटर बनाना था और लोगों को coding सिखानी थी, तो बहुत सारे लेवल्स बनाने थे और इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा लोग चाहिए, हमें नए स्प्राइट्स चाहिए, बहुत ज़्यादा चीज़ें चाहिए और एट this initial stage मुझे इतना ज़्यादा काम खुद के ऊपर नहीं लेना था। सो, मैंने ये आइडिया के ऊपर एक स्ट्रीम तक वर्क किया, पर ये आइडिया इतना अच्छे से मेरे अकेले से एग्जीक्यूट नहीं हुआ, तो मैंने अभी इसको अबेंडन कर लिया थोड़े टाइम के लिए। पर आगे जाके अगर थोड़ा सा सक्सेस आता है मुझे ये स्ट्रीम की सीरीज में, सो मैं ये आइडिया को कंटिन्यू करूंगा और थोड़े लोगों को अपनी टीम में भी रखूंगा। सो ये आइडिया को तो मैंने अबेंडन कर दिया। सो अभी थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं उसके नेक्स्ट स्ट्रीम में। तो उसकी नेक्स्ट स्ट्रीम में मेरे को स्ट्रीम स्टार्ट करने से पहले आइडिया आया क्यों ना एक स्टडी मैनेजमेंट ऐप बनाए जिसमें लोग अपने फ्लैश कार्ड सेव कर पाए, अपना स्टडी टाइम रिकॉर्ड कर पाए और सबसे मेन चीज, जो लोग अभी स्नैपचैट पे स्नैप स्ट्रीक बना के अपना टाइम वेस्ट कर रहे थे, उनके लिए एक नया फीचर डालते हैं हमारी ऐप में That is study streak. मतलब वो लोग खुद पढ़ाई करेंगे और एक टाइमर ऑन करेंगे और जब पढ़ाई एंड हो जाएगी और वो टाइमर ऑफ करेंगे, सो उनकी एक स्ट्रीक में एक डे ऐड हो जाएगा। सो ये स्टूडेंट्स को हेल्प करेगा to maintain their consistency in study. So ये मेरे को आइडिया आया और मैंने इस पे नेक्स्ट डे से ही काम शुरू कर दिया। हमारा इस पे काम अभी बहुत ज्यादा अच्छे से चल रहा है। तो ये ऐप के बेसिक इंप्लीमेंटेशन कंप्लीट है। अभी मैं आपको बताता हूँ ऐप बनी कैसी है। सो ये है हमारी ऐप जो हमने बनाई है हमारी सीरीज के अंदर, जो कि है हमारी रियल startup ऐप, जो कि हमने सेकेंड ऐप के बाद चालू की थी। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हो चुकी है। सो बेसिकली फ्लैश कार्ड के अंदर हम लोग फ्लैश कार्ड नहीं क्रिएट कर सकते हैं। तो लेट्स से कि मैं एक नया फ्लैश कार्ड क्रिएट करता हूँ। फ्लैश कार्ड क्रिएट करने के लिए हमें सेट क्रिएट करना पड़ता है। सो लेट्स से मैं सेट को एक नेम दे देता हूँ टेस्ट। और यहाँ पे हम लोग सेट के लिए कोई भी रैंडम कलर चूज कर सकते हैं उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए। सो यहाँ पे लेट्स से मैं एक कलर चूज़ करता हूँ ब्लू। और अब ये करने के बाद मैं सीधा प्लस के आइकन पे क्लिक करूँगा तो हमारा टेस्ट सेट आ गया यहाँ पे। इस पे अगर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं अभी फ्लैश कार्ड्स ऐड कर सकता हूँ। सो लेट्स से मैं एक क्वेश्चन डाल लेता हूँ और यहाँ पे एक आंसर डाल लेता हूँ। और यहाँ पे मैं प्लस दबाऊंगा तो आप देख सकते हो ये हमारा कार्ड एक आ गया है। वैसे ही हम लोग इसको डिफरेंट क्वेश्चंस भी डाल सकते हैं यहाँ पे। सो मैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन डाल देता हूँ यहाँ पे। और अभी हमने तीन क्वेश्चंस यहाँ पे ऐड किए और अभी हम लोग टेस्ट में आते हैं तो आप देख सकते हो ये तीन क्वेश्चंस हम लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। सो लेट्स से मैं अगर राइट कर रहा हूँ तो मैं राइट साइड स्वाइप करूंगा, वरना अगर मैं रॉन्ग कर रहा हूँ तो मैं लेफ्ट साइड स्वाइप करूंगा। और अगर हम लोग उसको क्लिक करते हैं तो हम लोग इसका आंसर भी चेकआउट कर सकते हैं और ये अच्छे एनिमेशन के साथ शो होता है, आप देख सकते हो। सो अभी हम लोग आ, कोई भी रैंडमली कर देते हैं तो आप देख सकते हो कि हमारा percentage along with right and wrong यहाँ पे शो हो रहा है। और अभी हम लोग बैक आते हैं और यहाँ पे स्टडी टाइमर के अंदर आते हैं। तो स्टडी टाइमर के अंदर हम लोग रिकॉर्ड कर सकते हैं कि हमने कितने टाइम स्टडी किया। सो बेसिकली हम लोग प्ले करेंगे और ये थोड़े टाइम रिकॉर्ड होते रहेगा और जब हम लोग स्टॉप करेंगे तो आप देख सकते हो एक रिकॉर्ड यहाँ पे ऐड हो गया। हम लोग रिकॉर्ड डिलीट भी कर सकते हैं और यहाँ पे जो है हम लोग सेट्स भी डिलीट कर सकते हैं। सो ये है हमारी app. So app I hope आपको अच्छी लगी होगी। अभी फास्ट फॉरवर्ड करते हैं तो नेक्स्ट फ्यू डेज। सो अभी नेक्स्ट फ्यू डेज में मैं निखिल मालंकर से कनेक्ट किया और उनके साथ कोलैब किया और कोलैब में मैं गेम डेवलपमेंट के रिलेटेड मैंने एक कोलैब किया जिसके अंदर हम दोनों इंडिविजुअल्स गेम बना रहे थे अंडर वन आवर। ये स्ट्रीम से मैं बहुत कुछ सीखा। ये मेरे चैनल का फर्स्ट कोलैब था और इससे मैं बहुत कुछ सीखा। ये मेरे one of the most favourite stream में से एक है। और वहां से मुझे पता चला कि बहुत लोगों को गुडो गेम इंजन सीखना था पर उनके पास कोई रिसोर्सेज ही नहीं है जो कि अभी अवेलेबल है ही नहीं। और मैंने भी इस पर रिसर्च किया और मैंने देखा कि गोडो गेम इंजन पे अच्छे खासे रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है, जिसकी वजह से लोगों को स्विच करने में बहुत दिक्कत हो रही है। सो मेरे चैनल पर मैंने सोचा कि क्यों ना एक गोडो गेम इंजन की सीरीज बनाए जो कि अभी आई नहीं है पर वो इन डेवलपमेंट है और सून आपको अभी देखने को मिलेगी in the form of a video. और बिटवीन दिस सीरीज हमने सिर्फ हार्डकोर coding नहीं की, हमने बहुत ज्यादा मजे भी किए, हमने ऑडियंस के साथ बहुत ज्यादा खेला भी है और हमने ऑल्सो बहुत ज्यादा रेड भी की है, बहुत सारे लोगों से कनेक्शंस बनाए और बहुत मजे किए। तो हमने इजी स्निपेट से भी हमारा नाम बुलवा लिया था through a raid.
Edgan is raiding. He's Edgan. Edgan bhai, thank you so much for the raid. Edgan is also a coder.
कुछ सीख रहे हो इजी स्निपेट से कि नहीं एडगन भाई?
Just a quick add on के मैं अपनी वीडियो में अर्निंग के बारे में बोलना भूल गया। सो, अर्निंग की अगर बात करें तो अब तक मैंने ये सीरीज के थ्रू अभी भी जीरो डॉलर अर्न किए है। ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने अभी तक एक भी startup पब्लिकली पब्लिश नहीं किया, और दूसरी बात यह है कि मेरी अभी तक यूट्यूब से भी मोनेटाइजेशन ऑन नहीं हुई। सो, अभी हम लोग उसमें से कुछ भी काउंट नहीं कर सकते। और अगर आपको मुझे सपोर्ट करना है तो प्लीज़ वो सब्सक्राइब का बटन दबा दो, जिससे मेरी मोनेटाइजेशन ऑन हो जाए और जल्दी से हम लोग की अर्निंग चालू हो जाए। सो, ये जर्नी बहुत इंटरेस्टिंग रही अब तक और आगे जाके और भी इंटरेस्टिंग होगी। और मैंने एक चीज नोटिस की है कि जो रिस्पांस मुझे फर्स्ट वीक में मिला था वो अभी थोड़ा कम हो गया है। सो आई होप कि ये वीडियो के थ्रू आपको पता चलेगा कि मैं क्या कर रहा हूँ और आप भी हमारे सीरीज के थ्रू कनेक्ट करोगे। So if you like this video and this series तो make sure to subscribe the channel. Thanks for watching.